प्रशिक्षित किया जाए उसके हाथ में सही लोगतांत्रिक हत्यार पकड़ाया जाए उसके बाद की कहानी अपने आप लिख दी जाए मेरी भूमिका कुम्हार की है जो लोग अगर एक साथ आ गए तो जैसे घड़ा अगर बनता है वो चाक और मित्ती की ताकत से बनता है आप अपनी ताकत से जीट कर आएंगे मेरे मेरी भूमिका यही है कि आपको विश्वास दिलाओ कि चिंता मत कीजिए चुनाओ कि उसकी चिंता हम पर छोड़िये आपकी ताकत है आपको आईएगा और आपको दिखेगा रिज़न्ट सामने अब लोग पता रहे हैं कि चाती से कैसे निपटियेगा कोई पूझेगा तुरंट इसके वो सवाल अभी थोड़े देर में रख लेंगे वो सवाल सबसे जादा पूछा जाता है अब इसको करने के लिए क्या कर रहा है अभी से लेके अगले चार महिने तक लोगों से मिल रहा है अभी मैं सिवान से आ रहा है पांच दिन सिवान में था उससे पहले पांच दिन में शाली में था कोई ब्रेक नहीं लिया है कोई राजमिती ग्रैनी नहीं कर रहे हैं, छोटी-छोटी मीटिंग्स में बैठते हैं, लोगों से बात करते हैं, उनकी बात सुनते हैं, मैंने पांच वई को एक प्रेश कोंफरेंस किया था पटना में, उसमें बताया था कि कोई सारे 17-18 अजार लोगों ने अपने हां बुल लोगों ने अपने हां बुलाया है, उनकी यहां चाहते हैं, पीटिंग और नइस करने, यही बात करने हैं, जो आपसे कर रहे हैं, वो संख्यात 5 मैं को थी, 17-18 अजार, आज वो संख्याबर के होगी करीब 70 हजार, 70 हजार लोगों पुले राचे से बुला कर दू बूलाना प्रकाएं अपने अपिस में, अपने घर में, अपने घर में, अपने फिद्में, अपने धला बियाँ आइये, बैर कुकिया प्रकूर, गजा जायार, लोगों ही नहीं चाहता है, जो कोई नहीं चाहता हैको उसकाचा अढेक रिengoar कांगशा ना हो, जो परिधा रिष्याम तो उसकी एक प्रक्रिया है, अगर ज्यादा खात पानी डाल दीएगा तेली से बढ़ाने के चक्कर में तो जल जाएगा, मेरी एक अपनी समझ है कि विहार में क्या होना चाहिए, आपकी भी एक समझ हो सकती है, यहां पेदे हर वेक्ति की समझ हो सकती है, लेकिन जब तक आप पिहार के लोगों से जाकर मिल न लें, उनकी बात सुन और समझ न लें, तो कैसे दल मना करें, पहले से एक अपजा चल लें, तो मैं भी मना दूँगा, उसमें क्या फ़र्ट पड़ जाएगा, दूसरी एक बार बात समयते हैं, मैं किसी के साथ गाली गवाल नहीं करना चाह हैं न, लाइन को बीना छुए हुए उसको छोटा करना है, तो सामने बड़ी लगीर पीचनी पड़ेगी, किसी को गाली गवाल देने से, फिर तो हम भी वही कर रहे हूं कि जो दूसरी नेता और राजनेता और दूसरी पाटिया कर रही है, आपकी चिंता सो हमी हैं जल्दी होना चाहिए, सहाब एक दिन भी प्रेक नहीं लेके, लेकिन एक बार मिल लेने दिजिए लोगों से, कि क्या होना चाहिए, एक बार समझ लेने दिजिए, वरना जैसे ही कोई सफल्दा मिलेगी, तो फिर वही लोग हमारे भी ट्रेंदे पेट रहें कि जो पहले से बैठे 2014 में मोदी जी की लहर थी, बड़े बड़े सुर्मा, बड़े बड़े गल्बह गए उसमें, तो बिशले सरकम से आपको पुछना चाहिए, लहर तो थी ये पता है, ये बताओ कि लहर बनी कैसे, पता नहीं पाएगा, लहर बनाने में समय लगता है, पसीना बहाना पड़ता आपके हमारे प्रयास से लहर थनेगा, एक बार लहर बन गया, तो कोई सामने टिकने वाला नहीं है जंता के सामने, लिकतर रखे इसका, अरवणी करने से गलत हो लाएगा, एक देड़ साल, दोबो से भिलने में कोई दिक्कत नहीं, अभी सरकार चुली होई सरकार है, उनको काम को दर रहे हो, काम करने टिके साड़े पीन साल भी है, काम हमको करने टिके से इसका दिकत क्या है, अब लोगतां च्रीक कुछ नहीं है, भई देखिये, जंताने बोड़ दिया है, तभी दो वहां पर बैठे है, जे, मैं ये शोरना है, लेकिन जल्दी इससे ज्यादा जल इससे जब्सक्राइब नहीं कर सकते हैं, अब एक दिन में साथ आख किलोमेटर से जादा आप नहीं चल सकते हैं, पांथ दस काउं से जादा नहीं जा सकते हैं, मैं मेरा नाम मिरेंदर कांद चौधरी है, मैं पठना उचन्याला में जवक्ता हो, और मिनिस्ट्री आफ एफ प्रस्त पत्र लिख हुए हैं, यह ब्यवस्था की कमी है, यहां इतने लोग पैखे हुए हैं, हर आफिस अगर मैं पूछूँगा, कोई कहेगा कि सिख्षा सुधरनी चाहिए, कोई बताएगा कि स्वास अच्छा होना चाहिए, कोई लोग की जब सही लोग चुट कर आएं जिसकों भी आप देश में बड़ा भारी इंटिलेक्शुल मांते हैं, वो इस सब्द और इन किशेओं के जानकार हैं, सबसे संपर्ग किया, बात किया, यह पूछा कि सुशासन का देफिनिशन क्या होना चाहिए, सुशासन को कैसे परिभासित किया जाए, सिख्षा के अज अधार पर किया जाए, समाधी कि नयाद पर किया जाए, यह संपर्दा इत्ता पर किया जाए, तो सारे चिंतन मनं के बाद जो बात निकल कर आई, कि कांधी जी ने जो बताया कुछ सोच से प्रेरित होकर, वो सरकार जो जनता की इच्छा और अपेच्छा के अनुसार चले, अब उनके मामनन्दों पर खरा उद्रे उसी को सुराज कर सकते हैं इसलिए इसका नाम दिया जन्द सुराज ये भादपा सुराज और प्रसान सुराज नहीं है ये निति सुराज और लालो सुराज नहीं है क्योंकि जो भी सथा में बैखता है वो यहीं बताता है कि जो मैं कर रहा हूं यही सुशासन है जो भात्पा के सपर्थत और भेता है वो बताएंगे कि जो उन्ती सरकार कर रही है वही सुशासन है इसी से रामराज यह आएगा जो कॉंग्रेस के रोग हैं वो बताएंगे कि भात्पा में देश बरबाद कर दिया जो हम लोग पहले कर रहे थे वो सुराज था और कहीं नितीज जिसे मिल लिए तो आपको बताए कि किसर को कुछ महीं आता है हम है सुजासन बावनू हम जो विहार में कर रहे हैं यही सुराज है इसलिए व्यक्ति और दल से उपर उठकर जो जनता के नजर में सुराज है उसी को सुराज माना जाएगा मात नितीज जिए कि हाँ म्यूजियम बन गया है सब़त बन गई है नितीज जिए उटके दल के लोग यह आखर कर सकते हैं कि हमारे सुशाषण का नतीजा है कि यह रोड बन गया लेकिन बच्चों का परिक्षा प्रस्पत्र लिग हो गया यागर आपके गाओं में विज्ञाले नहीं है आपके घर में कोविक के दोरान किसी की पृत्तिव हो गई आपके लिए इस लिए इसका नाम दिया जन्र सुराज पूरे साथ सदर इंडिया में कड़ाया है आप आंधरा मचले जाएए आप जैसे नाम बताएएगा पुषांत की सोर तुझे का कौंसी जाते हैं सीधाम उपर कभी आपने पेपर में किसी विज्ञेसर को लिखते विए देखा है कि आंधरा में भी जाती है पोई नहीं बतात अब दूसरी बात पर आएप सुना होके बदर ये से आपकी बात है कि जाती पर ही वोट पड़ता है आप हमको पता नहीं है माल लेंगे तो 84 में 1984 में बिहार में किसको वोट परा कॉंग्रेस पार्टी को कॉंग्रेस पूरे बिहार को जीत कर आई आई थी ना तो 1984 में राज कि इंद्रा गांदी के व्रित्यू से उपजी हुई सहानबुथी के लहर में भईया सब जात पात का आदमी कॉंग्रेस को वोट दे दिया बोलिएगा ना इसको लिप के रखिये फिर पुछेंगे 1989 में क्या हुआ बीपी सिंगे ने तृत्रित्र में बूरा बिहार में जंत सब्सक्राइब को भूट दे दिया माल लिया बात को इसको भी लिप लिप लिजिए फिर ऐसे पचीसे गांपन दे सकता हुआ उने कि आप तीन दे के समझा रहा हूं फिर 2014 में आ जाईए पूछेंगे कि जिस राज्य में मोदी जी की जाती का एक आदमी नहीं रहता है आज आप आज़ा 2014 विहार कैसे जीद गई आप अपताईएगा वोदी जी के नाम की लहर दिभया कुछ नहीं चला जाए पांसओ लोग मिल करभो जदिया वोदी जी के नाम पर बोलिएगा ना यह मेरा भविशिकार प्रडिक्शन नहीं है जो हुआ है वह आपको बता रहे हैं अब पुरा कर लें भी सवाल कुछें ये क्या थी घंटा क्यों वदा रहे हैं पहली एक धटना है और धटना से उपजी हुई सहानुगुति की लह है दूसरा एक मुद्धा है अब रस्ताचार और उस से उपजी हुई हुई लह है और तीसरा एक व्यक्तित्व है जिससे प कोई मुद्धा अगर कोई खटना लोगों को कंविंश कर ले जाए लोगों का उस पर विश्वास हो जाए तो समाज जातियों से उपर उपकर वोट करता है करेगा नहीं करके इसी विहार में लोगों ने दिखाया थे होता ये है कि चुनाव में आप भी वैसे ही दिख रहे जन्ता कहते है कि दोनों को एक जा जाते वाले को दे देते हैं मिने जाते किसी वाले को मदद करेंगे समाज में काम कीजिए समाज मेता बनाता है भिकत यह है जितने यूध है जितने यूज़ों है आपको नेजा बनने का रास्ता ही गलब पिल गया आप किसी मेता के साथ सुपर जातें सोचते हैं कि इनका धंडान लेकर भूमे भया को पानी पिलाएं इनका दिन्दा बाद पुर्दा बाद करें फिर कुछ दिन के बाद हमको यह जगा दे देंगे अरे में भूम है भया कि अपना जगा छोड़ कर आपको दे देंगे कभी ऐसा हो सकता है दस साल के बाद उसको लगता है कि आपका अंच्छा पढ़ने लगा कि आपको सब्सक्राइब धका मारके बाहर करता है तो फिर आप कहते हैं कि अंच्छा बाद खाबिया दस साल महनत कर रहे थे इनके साथ लगे हुए थे इनों नहीं मदद नहींगी अरे भाई आप गलब ट्रेन पर चड़के जा रहे थे देखिए समाज बनाता है किस बनाता किसको समाज में नेता समाज बनाता है कोई फॉर्मूला नहीं है जिस समाज को आप न चाहते हैं उसके लिए कम से कम अवेलेबल हो ये हम आकर आप को पैसा नहीं दे रहे आप की समस्था नहीं सुझा रहा है, आपको रुद्गाद रहे हैं, पैसा नहीं दे रहा हैं, आप क्यों सुनने आए, हम यहाँ पर रास्न आपका जवाब देने के लिए खड़े हैं, आप अपने गाउ में विपीद लोगों के लिए खड़े होईएगा, वाद आपक के सु